इस वीडियो में आप सबको पढ़ाने वाला हूं रुकनुद्दीन फिरोज शाह का इतिहास। आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि इस वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि रजिया के प्रारंभिक इतिहास की शुरुआत भी यहीं से होती है, तो इसीलिए आप लोग ध्यान से देखें ताकि रजिया का जो प्रारंभिक इतिहास है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और अगर आपको नोट्स बनाने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में वेबसाइट की लिंक दी गई है, तो वहां से जाके अपने नोट्स तैयार कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं रुकनुद्दीन फिरोज शाह का इतिहास। यह है सूचना, तो इसे आप जरूर पढ़ें। सबसे पहले बात करते हैं ऐतिहासिक तथ्य की, क्योंकि अगर किसी भी शासक का अगर हमें इतिहास पढ़ना है तो सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी होता है कि उसका मूल इतिहास कहाँ पर मिलता है। तबकात ए नासिरी, इसकी चर्चा मैं बहुत बार अपनी वीडियो में कर चुका हूं और एक स्पेशल वीडियो मैंने तबकात ए नासिरी पर बनाया हुआ है। अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप वहां से जाके हासिल कर सकते हो। तबकात ए नासिरी की रचना तेरहवीं शताब्दी में मिन्हाज उस सिराज के द्वारा फारसी भाषा में की गई थी। तबकात ए नासिरी में मोहम्मद गौरी से लेकर नासिर उद्दीन महमूद के शासनकाल तक की जानकारी प्रदान की गई है। तो यहाँ पर मैंने एक बेसिक चर्चा की है तबकात ए नासिरी की। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, तबकात ए नासिरी की रचना किसने की थी? मिन्हाज उस सिराज ने की थी। और किस भाषा में की थी? फारसी भाषा में की थी। आप लोग इसको ध्यान से देखें क्योंकि मैंने यहाँ एक ग्राफ के द्वारा आपको समझाने की कोशिश की है। शमसुद्दीन इल्तुतमिश, इनके बारे में मैं पहले ही आपको पढ़ा चुका हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर अवेलेबल है, तो आप वहां से जाके देख सकते हो या फिर इस वीडियो के अंत में वो आपको मिल जाएगा। शमसुद्दीन इल्तुतमिश की वैसे तो कई बेगमें थीं, लेकिन मैंने यहाँ पे दो बेगमों के नाम लिखे हुए हैं क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। शाह तुर्कान के दो बेटे थे, नासिरुद्दीन महमूद जिनकी बारह सौ उनतीस में मृत्यु हो गई थी, और दूसरे पुत्र थे रुकनुद्दीन फिरोज, जिनके बारे में मैं इस वीडियो में आपको पढ़ा रहा हूं। तुर्कान खातून, इनका एक बेटा था जिनका नाम था मुइजुद्दीन बहराम शाह और एक बेटी थी रजिया। तो आपको यहाँ पे इन सभी को याद रखना है क्योंकि ये सभी बहुत महत्वपूर्ण है। रुकनुद्दीन फिरोज के बाद रजिया, रजिया के बाद मुइजुद्दीन बहराम शाह है। तो यहाँ पे मैंने आपको एक ग्राफ के द्वारा समझाने की कोशिश की है ताकि ये आपको आसानी से समझ में आ जाए। अब बात करते हैं रुकनुद्दीन फिरोज शाह के इतिहास पर। बारह सौ उनतीस में इल्तुतमिश के बड़े पुत्र नासिरुद्दीन महमूद की मृत्यु हो गई थी, जिसे वह अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहते थे।
नासिरुद्दीन महमूद को दिल्ली में ही दफनाया गया और उसकी कब्र पर इल्तुतमिश ने सुल्तानगढ़ी नामक मकबरे का निर्माण करवाया था। सुल्तानगढ़ी का मकबरा भारत का पहला मकबरा माना जाता है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा समझा देता हूँ। इल्तुतमिश ने क्या किया था कि अपने बड़े पुत्र नासिरुद्दीन महमूद को उत्तराधिकारी घोषित किया था शुरुआत में, लेकिन बारह सौ उनतीस में नासिरुद्दीन महमूद की मृत्यु हो गई। इसके बाद उसे वो उत्तराधिकारी नहीं बना पाए। नासिरुद्दीन महमूद को दिल्ली में ही दफनाया गया और उसी की कब्र के ऊपर सुल्तानगढ़ी नामक मकबरे का निर्माण करवाया था किसने? इल्तुतमिश ने। और सुल्तानगढ़ी का जो मकबरा है वो भारत का पहला मकबरा माना जाता है। ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है, तो आप लोग इसको विशेष तौर पे ध्यान दें। सुल्तानगढ़ी के मकबरे का निर्माण इल्तुतमिश ने 1230 से 1231 के मध्य में करवाया था। तो यहाँ आपको ध्यान देना है कि जो सुल्तानगढ़ी का मकबरा है, जिसे भारत का पहला मकबरा माना जाता है, उसका निर्माण शुरू हुआ था 1230 में, वो खत्म हुआ था 1231 में। इल्तुतमिश ने 1231 में ग्वालियर के राजा मंगलदेव के विरुद्ध आक्रमण किया तथा ग्वालियर पर विजय प्राप्त की। इस अभियान में इल्तुतमिश का साथ रजिया ने दिया था। तो मैं आपको यहाँ पे थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए 1231 में क्या हुआ था कि इल्तुतमिश ने ग्वालियर के राजा मंगलदेव, जिन्हें कुछ इतिहासकारों ने मलय वर्मा भी लिखा हुआ है, तो उनके विरुद्ध आक्रमण किया। लेकिन इसकी सफलता का जो पूरा पूरा श्रेय है वो इल्तुतमिश ने रजिया को प्रदान किया था। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ग्वालियर विजय के बाद इल्तुतमिश ने संस्मारक मुद्रा जारी कर रजिया को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था, लेकिन दिल्ली के अनेक तुर्क सरदार रजिया के खिलाफ थे। जैसे ही ग्वालियर विजय के बाद इल्तुतमिश दिल्ली पहुंचा, उसने सबसे पहले संस्मारक मुद्रा जारी की। संस्मारक मुद्रा का मतलब होता है एक ऐसी मुद्रा जो किसी विशेष अवसर पर जारी की जाती है, तो उसको जारी करके रजिया को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था। 30 अप्रैल 1236 को बामियान जाते समय रास्ते में ही इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई थी। मैं आपको बता दूं कि 30 अप्रैल 1236 बामियान आधुनिक अफगानिस्तान में है, तो बामियान जाते समय रास्ते में ही इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई थी। दिल्ली के तुर्क अमीरों ने क्या किया कि रजिया के स्थान पर रुकनुद्दीन फिरोज शाह को दिल्ली का सुल्तान घोषित कर दिया था, क्योंकि दिल्ली के तुर्क अमीर नहीं चाहते थे कि कोई महिला हमारे ऊपर अधिकार जमाए, इसीलिए वो रजिया के खिलाफ थे। रुकनुद्दीन फिरोज शाह दिल्ली के सुल्तान बनने से पहले बदायूं के सूबेदार थे। मैं आपको बता दूं कि 1227 में इल्तुतमिश ने रुकनुद्दीन फिरोज शाह को बदायूं का सूबेदार बनाया था। बदायूं उत्तर प्रदेश में है। रुकनुद्दीन फिरोज शाह को दिल्ली का अयोग्य सुल्तान माना जाता है, क्योंकि उनके शासनकाल में सत्ता की संपूर्ण चाबी उनकी माता शाह तुर्कान के हाथों में रही। शाह तुर्कान विद्वानों, मौलवियों और सैयदों को बहुत उपहार दान में देने के लिए प्रसिद्ध थी।
शाह तुर्कान ने इल्तुतमिश की सभी बेगमों पर अत्याचार करना प्रारंभ कर दिया था, जिसमें इल्तुतमिश की पुत्री रजिया भी शामिल थी। तो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे ही रुकनुद्दीन फिरोज शाह दिल्ली के सुल्तान बने, इसके बाद जो उनकी सत्ता की चाबी थी वो उनकी माता शाह तुर्कान के हाथों में थी। शाह तुर्कान ने सबसे पहले क्या किया कि इल्तुतमिश की जो अन्य बेगमें थी उन पर अत्याचार करना शुरू कर दिया था, जिसमें इल्तुतमिश की पुत्री रजिया भी शामिल थी। शाह तुर्कान के अत्याचारों से परेशान होकर एक दिन रजिया ने लाल वस्त्र पहनकर दिल्ली की जनता से अपील की और दिल्ली की जनता ने रुकनुद्दीन फिरोज शाह तथा उसकी माता शाह तुर्कान को बंदी बना लिया था। तो शाह तुर्कान के अत्याचारों से परेशान होकर एक दिन क्या किया रजिया ने लाल वस्त्र पहन के दिल्ली की जनता से अपील की, क्योंकि लाल वस्त्र उस समय न्याय का प्रतीक माने जाते थे। तो दिल्ली की जनता ने क्या किया कि रुकनुद्दीन फिरोज शाह और उसकी माता शाह तुर्कान को बंदी बना लिया था। तो बाद में रुकनुद्दीन फिरोज की हत्या भी कर दी थी। रुकनुद्दीन फिरोज की हत्या के बाद रुकनुद्दीन फिरोज शाह और उसकी माता शाह तुर्कान को बंदी बनाने के बाद नवंबर 1236 में रजिया को दिल्ली की शासिका बनाया गया था। रुकनुद्दीन फिरोज शाह का शासनकाल केवल छह माह का था। वैसे तो रुकनुद्दीन फिरोज शाह के शासनकाल में कोई विशेष कार्य नहीं हुआ जो आपसे परीक्षा में पूछा जा सके, लेकिन रजिया का जो प्रारंभिक इतिहास है वो रुकनुद्दीन फिरोज शाह के शासनकाल से ही प्रारंभ होता है। इसीलिए ये वीडियो रुकनुद्दीन फिरोज शाह और रजिया दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर मैं रजिया के शासनकाल को पढ़ाऊंगा तो सबसे पहले उसके प्रारंभिक इतिहास की बात करूंगा। इसीलिए मैंने प्रारंभिक इतिहास इसी वीडियो में आपको बता दिया है। और अगर आपको नोट्स तैयार करने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में आपको वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, तो वहां से जाकर अपने नोट्स तैयार कर सकते हो। वीडियो एक बार समझ में ना आया हो तो आप इसे दोबारा दोबारा जितनी बार चाहे उतनी बार देख सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो।